दोस्तों, अगर आपको ऑनलाइन बिजनेस करना है, चाहे किसी भी चीज़ में आप कपड़ों का बिजनेस करें, ग्रोसरी का बिजनेस करें, हैंडीक्राफ्ट करें, दवाइयों का करें या जितने भी सेक्टर्स हैं, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे कि ऐसी कौन सी स्ट्रैटेजीज आप यूज़ कर सकते हैं जिससे आपका Ecommerce Business अगले 30-40 साल और उससे भी आगे तक चलता रहे। आज इस वीडियो में हम Snapdeal के भी बारे में बात करेंगे कि Snapdeal ने जो इतने सालों से इंडिया में चल रहा है वो उसने कौन सी स्ट्रैटेजीज लगाई थी। तो ये वीडियो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि या तो Ecommerce और ऑनलाइन बिजनेस कर रहा है या जो शुरू करने वाला है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हैं digitalodd। तो दोस्तों, ये भारत का बहुत पुराना ट्रेडिशन है, हजारों सालों से चलता आ रहा है कि हर शहर में एक ऐसा बाजार होता है जहाँ पे हर तरह की दुकानें होती हैं और सब लोग वहाँ से जाके अपने फेस्टिवल्स में और अलग-अलग टाइम में खरीदारी करता है। चाहे वो दिल्ली का करोल बाग हो या मुंबई का फैशन मार्केट हो या बनारस की गलियाँ हो या फिर चेन्नई का मार्केट हो, या फिर अगर हम बात करें कि पूरे इंडिया में इस तरह के हर शहर में मार्केट हुआ करते हैं। और 1990 से अगर अभी तक की बात करेंगे तो पिछले तीन साल को अगर तीन पार्ट में हम देखें तो 1990 से 2000 तक तो इंटरनेट बहुत थोड़ा बहुत ही था और उस समय एक ही कंपनी अमेजॉन ही शुरू हुई थी और अलीबाबा स्टार्टिंग फेज में थी। उसके बाद 2000 से 2010 के बीच में देखेंगे तो भारत में कुछ थोड़ी मोड़ी फ्लिपकार्ट और Snapdeal जैसी कंपनियां शुरू हो चुकी थी। अगर 2010 से 2020 में बात करें तो आप आज वो कंपनियां देख रहे हैं जो कि काफ़ी अच्छा कारोबार कर रही हैं इस समय Ecommerce में। अब आप 2020 के बाद से 2025 तक के बीच की वो आप कंपनियां देखेंगे जो इस फेज में जो ऑनलाइन आएगा वो अगले 10 साल बहुत टॉप पे रहने वाला है। तो आप इस तरह से एक ट्रेंड देख सकते हैं। अगर आप पिछले 30 साल अगर ऑब्जर्व करेंगे तो कुछ ऐसा ही ट्रेंड अभी चल रहा है। और आज की डेट में कंपनियां कैसे ग्रो कर रही हैं उसके लिए वो अलग-अलग डिस्काउंट ऑफर्स देते हैं, कंपनियां ऐड चलाया करती हैं और ऐड चलाने से सेल बहुत ईजी हो गई है। बस आपको अच्छी अगर नॉलेज नहीं है, जब तक आपको नॉलेज नहीं है तभी तक आपको ये चीज़ें टफ लग रही हैं। शायद आपको, आपने कभी कोई आपका ऑनलाइन अनुभव अगर नहीं होगा तो आपको मेरी बातें शायद बहुत कुछ दूर की दुनिया की लग रही होंगी, लेकिन अगर आप हैबिचुअल हैं तो आपको मेरी बातें बहुत ईजिली समझ में आ रही होगी कि ये चीज़ें किया जा सकता है। अब आइए बात करते हैं कि इंडिया का बाइंग बिहेवियर अब कैसा है, कितने पैसे इंडियंस के पास हैं। तो एक डेटा के अकॉर्डिंग 29 करोड़ अगर हम इंडिया की फैमिलीज, एक डेटा में मानी गई है, 29 करोड़ फैमिलीज अगर इंडिया में है तो उसमें से करीब 13% ऐसी पॉपुलेशन है 29 करोड़ में से जिनके फैमिली में एक लाख पच्चीस हज़ार या उससे ज़्यादा लोग अर्न किया करते हैं, मतलब इतनी लोगों की सैलरियां हैं। तो अब वो बिजनेस से आए या फिर जॉब से आए, अब उसमें ये ऐसे लोग हैं जो कि लग्जरी ब्रांड्स अफोर्ड कर सकते हैं, मतलब बहुत महंगे महंगे प्रोडक्ट, ज़ारा वगैरह के प्रोडक्ट लोग अफोर्ड कर सकते हैं। तो ये तो सबसे क्रीम पॉपुलेशन हो गई जिसको हर कंपनी टारगेट करती है, इसको आप भी कर सकते हैं। हम ये पूरा समझ रहे हैं इंडिया का डेमोग्राफिक आज। तो इसमें अगर अगली बात करें तो करीब साढ़े छः करोड़ ऐसी फैमिलीज हैं जिनमें जो अर्निंग मेंबर है वो करीब पचपन हज़ार से लेके एक लाख दो हज़ार तक वो अर्न करता है। तो ये वो फैमिलीज़ हैं जो ब्रांड में ब्रांड खरीदती हैं और कभी नहीं भी खरीदती हैं। मतलब कुछ चीज़ों में वो ब्रांड की तरफ जाते हैं और कुछ चीज़ों में वो लोकल चीज़ों की तरफ जाते हैं। यहाँ पे ये दोनों साइड रहते हैं। अब उसके बाद अगर सवा दस करोड़ फैमिलीज ऐसी पॉपुलेशन है जो कि बीस हज़ार से पचास हज़ार तक जिनकी फैमिली अर्न करती है, और ये वो हैं जो ये ब्रांड में नहीं जाते हैं, ये लोकल चीज़ें या नॉर्मल चीज़ें, मतलब अगर आप इनको टारगेट करेंगे तो आप बहुत महंगी चीज़ें नहीं दे सकते हो, आप इनको नॉर्मल चीज़ें ही आप फोकस में रखिए। तो जो सबसे क्रीम पॉपुलेशन मैंने बताई उसको सबसे बड़े ब्रांड टारगेट करते हैं, बट मुझे ऐसा लगता है कि आपको सबसे पहले ये जो तीसरे लेवल की जो सवा दस करोड़ फैमिलीज है ना, ये टायर थ्री सिटीज़ में रहती हैं, आपको इनको टारगेट करना चाहिए, क्योंकि बड़ी कंपनियां अब इनको टारगेट करने की कोशिश कर रही हैं, तो आपका भी फोकस अब इनके तरफ होना चाहिए। क्योंकि ये जो परिवार होते हैं ये चाहते हैं कि एक उनकी लाइफ स्टाइल अच्छी हो उनके पिछले जनरेशन से, लेकिन अभी उनके पास उतना इनकम भी नहीं है कि वो इतना ज़्यादा खर्च करें, तो उनको कुछ अफोर्डेबल रेट में कुछ, कुछ ब्रांड वाली चीज़ भी, ताकि उनका मन भी रह जाए और उनको अच्छी चीज़ें भी मिल सके, उनके ज़्यादा पैसे भी नहीं लगे। तो यहाँ पे आपको लोगों का माइंडसेट समझ के उनके लायक प्रोडक्ट बनाना पड़ेगा। ये दोस्तों ये वही पॉपुलेशन है जो कि छोटे शहरों में रहा करती है, टायर थ्री टाइप की सिटीज़ में अगर जितने भी हम बात करें तो। और अगर हम अभी कोविड के टाइम की बात करें तो आपको पता है कि इंटरनेट इस समय बहुत लोगों के पास तेज़ी से बढ़ता जा रहा है, छियासी करोड़ लोगों के पास इंटरनेट कनेक्शन है भारत में, और इस समय बाइंग ऑनलाइन ही हो रही है, ये तो मैं हर वीडियो में बोलता हूँ। लेकिन अगर ये जो फैमिलीज़ है ना जो बीस हज़ार से पचास हज़ार कमाती है, इस फैमिलीज़ में इनको सबके लिए करना है, जैसे कि अपने बेटे के लिए भी करना है, बेटी के लिए भी करना है, मदर फादर के लिए भी करना है, तो ये एक चीज़ पे फोकस करते हैं, वैल्यू फॉर मनी, कम दाम में अच्छी चीज़। तो अब अगर आप ये लोगों का माइंडसेट समझ गए तो आप इस मार्केट को आप क्रैक कर सकते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट आपको जो भी आप प्रोडक्ट सेल करें आपको वैल्यू फॉर मनी देना है। कपड़े भी दे रहे हैं तो आप वो अफोर्डेबल रेट में हो और बेहतर क्वालिटी हो। मतलब जो इंडिया का एक मिडिल क्लास पर्सन होता है वो देखता है कि क्या ये कपड़ा साल भर दो साल चल जाएगा, क्या ये इसकी क्वालिटी अच्छी है और इसका इसका रेट ठीक है, हज़ार रुपये के अंदर है, बारह सौ के अंदर है, कुछ वो इस तरह की चीज़ें खोजता है। तो ये वाली जो पॉपुलेशन है ये ब्रांडेड में नहीं जाती है, ये ज़ारा के बैग नहीं जाके पचास हज़ार के खरीदेगी, ये बारह सौ रुपये के बैग खरीदेंगे। दोस्तों ये मार्केट 200 बिलियन से ज़्यादा का है और बड़ी कंपनियां अभी तक इस मार्केट को क्रैक नहीं कर पाई हैं क्योंकि वो महंगे प्रोडक्ट बनाती हैं। ये लोग अनब्रांडेड चीज़ खरीदते हैं बट चाहते हैं कि वो ब्रांडेड जैसा ही दिखे।
तो इसमें कुछ रीजनल कंपनीज होती हैं जो कि अच्छे से चला करती हैं, कुछ कंपनियाँ इसको क्रैक करने की कोशिश कर रही हैं। तो आप हम मिडिल मिडिल क्लास से आते हैं तो हम इस चीज़ों को बहुत ईजिली क्रैक कर सकते हैं। तो अगर आप अपना बिजनेस ओपन कर रहे हैं या आप इस बिजनेस में हैं, आपको प्रॉफिट नहीं हो रहा है, तो आपको इस मार्केट की तरफ जरूर देखना चाहिए। अब आइए हम यहाँ पे Snapdeal के बारे में बात करते हैं कि Snapdeal ने क्या-क्या स्ट्रेटजीज अपनाई। जैसे जैसे भारत में बायर्स और सेलर्स बढ़ते गए, लोग, लोगों को आसानी देने लगी कंपनियां बहुत ज़्यादा, और वहीं पे Snapdeal ने भी अपना बहुत अच्छे से इंडिया में मार्केट समझा और अपने आप को एकदम सेगमेंटेड किया। अगर हम यहाँ पे बात करें कि इन्होंने बहुत सारे इनिशिएटिव लिए जिससे लोगों का बाइंग बहुत ईजी किया जा सके और अपने कस्टमर्स को ये अच्छे से इंगेज कर सकें एक सस्ते रेट में, और सेलर्स को भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ इन्होंने दी। तो आइए इसको समझने की कोशिश करते हैं हम। तो यहाँ अगर हम पिछले एक साल में Snapdeal को ऑब्जर्व करें तो ये अपने सेलर्स के साथ बहुत प्रोफेशनल हो गया है। मतलब ये उन्हीं सेलर्स को आगे कर रहा है जो कि क्वालिटी प्रोडक्ट ऑफर करते हैं। मतलब इस समय Snapdeal को अगर आप देखेंगे तो वो कस्टमर के रिव्यूज़ पे ज़्यादा फोकस है। तो आपको भी अपने रिव्यूज़ पे ध्यान देना है। मतलब ये Snapdeal इस समय क्या कर रहा है कि वो जो भी रिव्यूज़ आते हैं उस हिसाब से ये अपने सेलर्स को ऐड करता है या बाहर करता है, और Snapdeal उन सेलर्स को अपने प्लेटफॉर्म पे ला रहा है जो कि बेहतर प्रोडक्ट, क्वालिटी प्रोडक्ट दे रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर हम क्वालिटी बेटर से बेटर करते जाएंगे तो हमारे साइट पे ज़्यादा से ज़्यादा बायर आएंगे, और इसका रिजल्ट भी उन्हें मिल रहा है। Snapdeal बहुत तेज़ी से पिछले एक साल में ग्रो कर रहा है। यहाँ पे अगर हम Snapdeal की स्ट्रेटजी समझेंगे तो ये डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर टू कंज्यूमर तक जा रहा है। मतलब ये, उस मार्केट में, ये पानीपत में जहाँ पे बेडशीट बना करती है या हरियाणा में जहाँ बेडशीट बनती है, उन सब जगहों पे जाके ये बेडशीट पिक करते हैं ताकि इनको मिनिमम कॉस्ट में मिले, ताकि ये कम से कम रेट में बायर्स को बेच सकें, और उसमें क्वालिटी भी ये मैन्युफैक्चरर से बेहतर लेते हैं। तो ये मैन्युफैक्चरर टू कंज्यूमर ब्रांड पे वर्क करते हैं। ये जो भी चीज़ जिस जगह बेहतर होती है, इनकी कोशिश ये है कि ये उस जगह पे जाके वहाँ के मैन्युफैक्चरर से कनेक्ट होके इनको डायरेक्ट अपने प्लेटफॉर्म पे जोड़े ताकि कम रेट में बेहतर प्रोडक्ट ये दे सकें। ये मॉडल आप भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे Snapdeal अपने जो इनके एनालिटिक्स होते हैं, मतलब कस्टमर्स के जो रिव्यू आते हैं, उनसे अपने सेलर्स को ये बताते हैं, जैसे कि मास्क पे एक एक्स्ट्रा थ्रेड होनी चाहिए, अभी जो मास्क बहुत ज़्यादा इस समय ऑनलाइन बिक रहे हैं, तो ये सब चीज़ें अपने सेलर्स को बताते हैं कि आप ये चीज़ें ऐड करो, या फिर बेडशीट में और फाइन कटिंग होनी चाहिए। ये सब तरह की चीज़ें ये अपने सेलर्स को एडवाइस देते हैं ताकि आपका चीज़ें ज़्यादा अच्छे से बाई हों। तो ये दोनों साइड से वर्क कर रहे हैं, अपने सेलर्स को भी बेटर कर रहे हैं, बायर्स को भी बेटर ऑप्शन दे रहे हैं। इसके साथ ही ये बहुत, इन्होंने एक नया स्कीम लॉन्च किया, जल्दी पेमेंट, जिसमें ये जो भी शिपिंग होने के तीन दिन के अंदर ये अपने सेलर्स जो इनके अंदर ज्वाइन है उनको ये तुरंत पेमेंट दिया करते हैं।
और वहीं अगली जो Snapdeal ने फोकस किया, आप जैसे मार्केट में जाते हैं तो एक दुकान के बाद अगर जैसे कि एक कपड़े की दुकान है तो उसके बगल में ज्वेलरी की दुकान होगी, उसके बगल में कोई और दुकान होगी, तो हर हर दुकान यूनिक यूनिक होती है। तो उसमें क्या होता है कि आप बोर नहीं होते हैं। यही काम Snapdeal भी अपने साइट पे करता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज करके। मतलब आपको एक टाइप का प्रोडक्ट दिखा, जस्ट उसके नीचे दूसरे टाइप का प्रोडक्ट, ताकि आप बोर ना हो। आप जाके जब आप उसमें पर्सनली कोई एक टाइप के प्रोडक्ट में एंटर करते हो तभी आपको कुछ वैसा दिखाई देगा। आप जाइए, आप इन साइट्स पे चेक करिए, ये साइट्स आपको एकदम जैसा आप पहले आ, मार्केट की गलियों में आप घूमते थे ना, बहुत सारे अलग-अलग चीज़ें रहती थी, कुछ वैसा ही एक्सपीरियंस देने की कोशिश करते हैं। आपको शायद ये चीज़ें अभी तक समझ नहीं आया होगा, इस वीडियो के बाद आप जाके इन साइट्स को चेक करिएगा। बिल्कुल आपको कोशिश करती है वो गलियों और जो आ, रोड के किनारे वाले जो बाजार होते थे वैसा कुछ ही आपको फील देने की ऑनलाइन में कोशिश करते हैं। उसके बाद जो Snapdeal ने अगली चीज़ पे ध्यान दिया कि इनकी शिपिंग और बेटर हो सके। Snapdeal इस समय भारत के कोने-कोने वाली जगह जहाँ पे शिपिंग ये नहीं भी करते थे वहाँ पे भी अपनी सर्विस बेटर कर रहे हैं। इन्होंने एक जगह अपनी IT, IT team बैठा दी जो कि हर जगह के शिपिंग पे ध्यान देती है, और उसके बाद ये सेलर से इनको कब सामान पिक करना है और कैसे बायर तक पहुंचाना है वो सब इनकी IT team एक जगह बैठ के और अलग-अलग जगह जो इनकी शिपिंग टीम बैठी है वो सब इनको बहुत तेज़ी से ये सब चीज़ें प्रोसेसिंग कर रही हैं। आप अभी आप ये बहुत अच्छा आपको नहीं दिख रहा होगा, लेकिन अगले एक साल में आप देखेंगे शायद Snapdeal इंडिया में सबसे अच्छी शिपिंग कर रहा होगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं इन चीज़ों पे। और ये सॉफ्टवेयर और टेक्नोलॉजी का इतना अच्छा यूज़ करते हैं कि टोटल इंडिया में जितनी पॉपुलेशन है उसके करीब 5% पॉपुलेशन इनकी साइट पे बाइंग करती है। और ये सारा कुछ साढ़े छः सौ, सात सौ लोगों की ये Snapdeal की टीम है जो बैठ कर कंप्लीट मैनेज कर लेती है। ये सिर्फ पॉसिबल है बेटर टेक्नोलॉजी से, तो आपको हमेशा बेटर टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करना चाहिए। इन टेक्नोलॉजी में इन्वेस्टमेंट आपको कोई बड़ा खर्च नहीं है, ये आपकी सर्विस को और बेटर ही करेगा और कस्टमर के एक्सपीरियंस को बेटर करेगा। और एट लास्ट जो आपके लिए और जो Snapdeal भी करती है, सबसे इंपॉर्टेंट वैल्यू प्रोवाइड करना। मैं अपने कंटेंट में जैसे वैल्यू बेटर से बेटर हर दिन प्रोवाइड कर रहा हूँ, वही चीज़ Snapdeal भी करती है, अपने हर प्रोडक्ट में वैल्यू प्रोवाइड करती है। यही काम अमेजॉन भी करती है कि आदमी ने जितना पैसा पे किया है उसको ये लगे कि नहीं मुझे सही चीज़ मिली है। तो ये सारी कंपनियां इसमें ही फोकस करनी है कि वैल्यू फॉर मनी, जितना पैसा दिया उससे ज़्यादा वैल्यू दे दो। तो यही काम अगर आप भी ऑनलाइन को शुरू कर रहे हैं तो आपको भी यही करना है। ये मैंने जितने पॉइंट्स बताए ये कंपनियों की एक पूरी टीम बैठ के रिसर्च करती है और उस तरह से लगाती है। तो ये चीज़ें आप डायरेक्टली इंप्लीमेंट कर सकते हैं अपने ऑनलाइन बिजनेस में। तो अगर आपको भी कुछ बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर अपना ऑनलाइन बनाना है, कुछ वेबसाइट बनाना है, ऐप बनाना है, तो आप हमें डायरेक्टली व्हाट्सअप कर सकते हैं, वो काम हम आपके लिए कर सकते हैं, या तो आप किसी और से भी ये चीज़ें करा सकते हैं। बट आप अपना सर्विस आप बहुत बेटर करिए, आप आप अच्छे से अच्छी आप टेक्नोलॉजी यूज़ करिए, आप वेबसाइट अच्छी बनवाइए, आप ऐप अच्छी बनवाइए। तो यही था आज का वीडियो। आप कमेंट ऑप्शन में लिख के बताइए, हम कमेंट में बात करते हैं कि आपको कैसी सर्विसेज इन लोग की दिखती हैं। आप भी ये साइट सर पे जाइए, देखिए और आप नीचे कमेंट में बताइए। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ में रेगुलर वीडियो की नोटिफिकेशन चाहिए तो बेल आइकन भी आप प्रेस कर सकते हैं।